आज मैं बना रही हूँ गाँव के लोगों का प्रसिद्ध खाना और आपको कैसा लगता है ज़रूर बताएँ। तो ये मैं चूल्हे के ऊपर बना रही हूँ। सबसे पहले मैंने मिट्टी के बर्तन में डाल लिया थोड़ा सा पानी और ये ग्वार फली और कचरी को बारीक बारीक कट कर लिया और इसको इसमें डाल दिया पानी में और उसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी दाल, कोई भी दाल हो आपके पास, ये मैंने मिक्स दाल डाल दी है थोड़ा, इसको ढक के पका लेंगे। और ये इधर लिया मैंने एक लीटर लस्सी, छाछ, छाय जो भी आप बोलते हैं, इसमें एक चम्मच बेसन और दो चम्मच गेहूँ का आटा डालकर इसको अच्छी से मिक्स कर लेंगे। और इधर ये फली और दाल पक गए हैं, इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, इसमें धीरे धीरे करके ये खट्टा डाल लेंगे। इस साग को हमारे यहाँ खाटे का साग बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते हैं तो ज़रूर बताएँ। और आप लोगों को कैसा लगता है, जब तक ये पकने लगे तब तक इसको चलाते रहें। उसके बाद में पीस लेंगे ये लाल मिर्च और लहसुन, इसमें थोड़ा नमक डाल लेंगे ताकि मिर्च अच्छी से पीस जाए। और इसमें कोई आलतू फालतू मसाला नहीं डालेंगे हम। और ये साग बहुत ही टेस्टी बनता है, एक बार ज़रूर बनाएं। और ये देखिए साग का कलर और साग हमारा बनके हो गया तैयार। तो आज मैं बना रही हूँ चूल्हे पर ही रोटी। चलो खाना डाल लेते हैं। खाटे का साग, लूणी घी का साथ, छाछ की घूंट और चटनी का स्वाद, वाह लाजवाब।